बोजपुरी के जुबलिस्तार निरहुआ की फिल्म भी हाली में रिलीज की गई जिसे देखने के लिए भारी भीट जुट रही है बता दें कि जिगर फिल्म को देखने के लिए सिनेमा घर में खुद दिनेश लाल यादव, खेशारी और यसकुमार एक साथ पहुँचे थे इस दोरान जब मीडिया द्वारा निरहुआ से उनकी फिल्म जिगर को लेकर सवाल जवाब किये गए तो अचानक उनकी आँखों में आसु छलक पड़े इसका कारण निरहुआ ने फिल्म के इमोशनल सीन को बताया निरहुआ की फिल्म जिगर में बहन की मोत पर भाई की इस्तिती का एक इमोशनल सीन है जो शायद सभी को रुला सकता है उसे सीन को देखकर निरहुआ सिनेमा घर में भी रोने लगे थे और फिर जब कैमरे के सामने आये तो उनकी आँखों से और जादा आसू बहने लगे साथ ही निरहुआ ने बताये कि फिल्म में ऐसे सीन देने के लिए भी उन्हें की जरुवत नहीं पड़ती वो स्क्रिप्ट पड़ते ही रोने लग जाते हैं बता दे के निरहुआ की फिल्म को जिगर को देखने के लिए marksारी और यह शाय थे जिदोंने निरहुआ और अंजनाकी काफी तारिफे की वेल जाते जाते बता दे कि बीते कुछ दिनों पहले यूपी में भी निरहुआ की फिल्म निरहुआ इंदुस्तानी टूर रिलीज की गई जहां इस फिल्म के टिकट खरीदने के लिए काउंटर पर दर्शकों ने आपस में मार धार तक कर डाली जिससे देखते हुए ये कहना गलत नहीं होगा के इस साल लोगों में निरहुआ का नशा जम कर चड़ा है जो उतरने का नाम नहीं ले रहा और शायद आगे भी ना उतरे क्योंकि इनकी लगतार कई सारी फिल्में एक की बाद एक रिलीज होंगी नेक्स नाइट न्यूज रूम से ममता की रिपोर्ट